दोस्तों किसी ने सच ही कहा है कि रख होसला वो मंजर भी आएगा प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा थक करना बैठ है मंजिल के मुसाफिर मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा इसलिए आपको जो है ठक हारकर नहीं बैठना क्योंकि जिस दिन का मुझे इंतजार था वो दिन आज आ चुका है क्योंकि फाइनली यहाँ पर मेरा गूगल एडसेंस पिन जो है आ चुका है यह देखे दोस्तों यह रहा मेरा गूगल एडसेंस पिन के बाद पैसा ही पैसा होगा दोस्तों आज मैं बहुत ही ज्यादा खुस हूँ और खुस हो भी क्योंकि आज मेरे लिए एक ऐसा दिन है इतने खुशी इतने खुशी है जिस दिन का इंतजार मैंने यहाँ पर दो साल से किया है जी हाँ दोस्तों इस पिन को प्राप्त करने के के लिए मैं यहाँ पर दो साल से मेहनत कर रहा है क्योंकि इस पिन का इंपोर्टेंस वह बहुत ही ज्यादा होता है अगर यह पिन आपको नहीं मिलता है तो आप यूटूब पर चाहे जितनी भी अर्निंग कर लें आपको एक भी रूपया यूटूब से नहीं मिलेगा तो यह किसमत में आज आये गट जो लोग यह सूचके बैठ है कि हमारी चीज मैं नहीं है तो मैं आपको यह बता दूछ के अगर लोग बजल सकते हैं तो किसमत क्यों नहीं सकती है तो इस चीज को आन रखना है जो कांटिनूटी के साथ मेनत करना है ताकि आगे चलके आप लोगों को भी एक दिन ये एडिसन स्पिन अपलाई करने का मौका मिले और आप यूटूब से अच्छा घासा पैसा कमा सके हैं तो आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ही जाता है मोटिवेशनल और इंपोर्टेंट होने वाली कि आज की वीडियो में आपको मैं अपनी थोड़ी स्टोरी भी बताऊंगा कि मैं कैसे यहां तक पहुंचा हूँ और साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि जो एडिसन स्पिन से रिलेटेट जितने भी सारी आपकी कोईरी जो होती है कि Addison Spin क्या होता है Addison Spin कब हम Apply कर सकते हैं अब Monetization से पहले Apply करना है या फिर Monetization के बाद Apply करना है Addison Spin Apply करने के बाद ये हमें कितने दिन बाद मिलता है और मुझे कितना टाइम लगा Addison Spin को पराप्त करने में अज की इस वीडियो में सब कुछ detail में आपको बताने वाला हूं ये सारे जो questions हैं आपके इन सभी का मैं आपको यहाँ पर जवाब देने वाला हूं और साथ मैं आपको यहाँ पर अपनी थोड़ी सी story भी बताने वाला हूं कि मैं कैसे यूटूब पर आया कितना टाइम लगा मुझे एडसे स्पिन को प्राप्त करने में और अभी तक मेरे यूटूब चनल पर आर्निंग कितनी हो चुकी है ये सारी चीजें भी मैं आपको इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ ठीक है अब चली मैं आपको बताता हूँ कि एडसे स्पिन आपको अपलाई कैसे करना है ये वीडियो में जो पहले बना चुका हूँ वही बहुत ही अच्छे तरीके से देख स्पिन अपलाई करने के लिए चली अब मैं आपको ये बताता हूँ कि मुझे अड़ियो में पर आपको एक स्क्रीन रिकॉर्डिंग सेयर करता हूँ यहां पर आप लोग देख सकते हैं मैंने जो AdSense pin है वो लगबग 10 से 12 दिन पहले यहां पर apply किया था और मेरे Adson's pin है वो यहां पर 2 दिन पहले ही आया था बट यहां पर जो postman था तो उसने नहीं आता है तब आपको करना क्या है आपको सिंपल सा अपने Google Adsense account में login करके वहीं पर आपको एक option मिलता है recent apply Adsense pin कर ठीक है तो वहाँ पर आप दोबारा से वहाँ पर अपने जो Adsense pin के लिए वो apply कर सकते हैं तो चलिए अब मैं आपको यह बतातों कि आप Adsense pin कर सकते हैं देखे जब आपका YouTube channel monetize हो जाता है monetize होने के बाद जब आपकी YouTube channel पर 10 डॉल के अर्णिंग complete हो जाती है इसके बाद आपको एक mail आता है Adsense pin apply करने के लिए ठीक है मतलब कि आपका YouTube channel पर जब 10 डॉल के अर्णिंग complete हो जाती है तो इसके बाद ही आपको Adsense pin apply कर देना जाहिए वो भी तुरंत कि अगर आप लोग 60 दिन के अंदर अपना Adsense pin apply नहीं करते हैं तो आपका YouTube channel है वो demonetize कर दिया जाता है तो आपको 60 दिन से पहले ही अपने Adsense pin को apply कर देना है तो आपको मैं अपर एक important चीज और बता दूँ कि अगर आपका Adsense pin आ गया है तो उसको तुरंत ही आप verify कर लीजिए ठीक क्योंकि अगर आप लोग अपने Adsense pin को verify नहीं करते हैं चार महीने के अंदर तो आपका चैनल जो ही यहां से भी demonetize कर दिया जाता है तो आप काफी से लोग यहां पर कोई लिए रहती है कि अगर मैं Adsense pin डालने में asfal रहा तो क्या होगा तो मैं आपर आपको बता दूँ आपर आपको तीन chance मिलते हैं आपको Adsense pin को डालने के लिए अगर तीनों बार आप असफल रहते हैं तो आपका जो Adsense account है वो यहां से बंद कर दिया जाता है अगर आप तीन बार असफल रहते हैं आपका Adsense pin को verify करने में या फिर डालने में ठीक है तो आपको ये सारी गलतियां नहीं करनी है तो चलिए अब मैं आपको थोड़ा से ये बता देता हूँ कि मेरे YouTube की journey कब सुरू की थी एडिशन spin को प्राप्त करने मुझे कितना time लगा और बीज में क्या-क्या जो समस्या है वो आती है हर एक YouTuber के लिए तो यहाँ पर जो सबसे पहली problem होती है वो है घर वालों की गाउंवालों की रिष्टेदारों के ठीक है रिष्टेदार तो भड़ा दूर ही रहते हैं बट गाउंवाले और जो घर वाले होते हैं जब हम लोग नया नया YouTube चैनल शुरू करते हैं तो वहाँ पर हमको सपोर्ट नहीं मिलता है यह हर एक YouTuber की कहानी होती है ठीक है बट फिर भी हम लोग लड़ जगड के कही न कहीं वीडियो बना लेते हैं ठीक है इसके बाद जब आपका जो अर्निंग आने लगी अच्छी खाथी तो आपके इसको फॉल टाइम एज़ा केरियर भी ले सकते हैं चलिए मैं आपको बताता हूं कि मैं YouTube पर कवाय था ठीक है तो यह बात है 9 माई 2022 की जब मैंने नया YouTube चैनल अपना शुरू किया था जब मैंने YouTube शुरू किया था तब भी हमारे पास जो है यहां पर YouTube का सेट अप नहीं था और आज भी नहीं है बट हमने आप लोग यहां पर देख सकते हम लोग घर से दूर लगभग 500-600 मीटर दूर आया है यहां पर सांती है यहां पर कोई नहीं है और यहां पर विडियो एक सीख ले सकते हैं कि अगर आपके पास यूटूब सेट अप नहीं है या फिर आपके पास अच्छा मॉयल नहीं है टाइप और बगएर नहीं तब भी आप YouTube पर काम कर सकते हैं वह आप पर डिपेंड करता है कि आप उसको कैसे लेते हैं ठीक है तो मैंने YouTube चैनल अपना ज देख जाएगा ठीक है तो मैं हम सबसे पहले वाल पेपल आकर उसमें वीडियो सूट किया करते थे इसके बाद हम लोग एक ब्लेक परदा और एक ग्रीन परदा ले आए थे ठीक है इसको तो कुछ दिन तक हम लोग ने वहां पर भी सूट किया बट कुछ दिन के बाद ऐसा हुआ कि हम वहां पर जो है समान रख दिये गए ठीक है तो महां पर हम लोग ने वह सेट अप हमको छोड़ना पड़ा तो इसलिए अब हम लोग जो है अपना बैक्ग्राउंड में आपर सूट कर रहे हैं ठीक है और इस बीच में काफी सारी समस्याएं आती है जो कि हर एक य रोकिया कि आज की बिड़ों बस इतना ही और मैं आपको एक चीज और कहूंगे कि आपके पास भले ही कोई सुविधाय ना हो आपको बट बस आपके पास एक मोबाइल होना चाहिए माईक भी नहीं है तब भी कोई दिक्कत नहीं है आप यूटूब पर काम कर सकते हैं कि मैं तो आप लोगों को भी ठक हार कर नहीं बैटना आप लोग काम करते रहना कि कभी कभी एक ऐसा दिन जरूर आए कि जब हमारा यूटूब चल भी यहां पर ग्रो होगा ठीक है तो आपको कंसिस्टेंटली कांटिन्यू तरीके से अच्छे से वीडियो बनाकर आपको वीडिय करते रहे ना चलिए फिर मिलते कि से इंपोर्टन्ट जान कर से तब तक लिए जाए हिन जाए भारत